बिहार में स्थानीय निकाय कोटे से बिहार विधान परिषद की जिन 24 सीटों पर चुनाव होना है, उसको लेकर के सियासी गर्मी जो है वो बढ़ी हुई है और दोनों गठबंधनों ने, या यूँ कह लें कि एक तरफ एनडीए गठबंधन और दूसरी तरफ राष्ट्रीय जनता दल ने वाम दलों के साथ, चूँकि महागठबंधन इस चुनाव में दिखेगा नहीं कहीं। महागठबंधन का मतलब ये होता है कि कांग्रेस उसमें शामिल हो, लेकिन कांग्रेस अलग से उम्मीदवार उतारने जा रही है, तो सबने अपने अपने उम्मीदवार लगभग तय कर लिए हैं। अब इंतजार ये हो रहा है कि विधान परिषद चुनाव की अधिसूचना कब जारी हो, कब चुनाव की तारीखों का ऐलान हो। तमाम उम्मीदवार जो मैदान में उतरने वाले हैं वो अपनी अपनी तैयारियों में जुटे हुए हैं और जो पंचायत प्रतिनिधि या त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था में जो वोटर होते हैं स्थानीय निकाय कोटे से सीटों वाले में, उन वोटरों को अपने साथ गोलबंद करने के लिए हर तरह की कवायद जो है वो उम्मीदवार कर रहे हैं। लेकिन विधान परिषद चुनाव को लेकर के एक जो अहम खबर है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। दरअसल इस चुनाव पर ग्रहण लगाने या ग्रहण की स्थिति जो है वो आ सकती है। वो कैसे, ये बता रहे हैं आपको। Patna हाई कोर्ट में एक जनहित याचिका जो है वो दायर की गई है। जनहित याचिका में कहा गया है कि जो 24 सीटों पे स्थानीय कोटे से विधान परिषद के चुनाव होने जा रहे हैं वो संवैधानिक नहीं है और जो नियम कहता है, जो संविधान कहता है, उसके अनुरूप एक साथ 24 सीटों पे चुनाव नहीं कराए जा सकते हैं। याचिकाकर्ता जो है वो हाजीपुर के रहने वाले हैं और उन्होंने जो याचिका हाईकोर्ट में दायर की है, जनहित याचिका, उसमें यह कहा गया है कि संविधान यह कहता है कि पंचायती राज मतलब स्थानीय कोटे से जो विधान परिषद की सीटों पे लोग चुन के आते हैं सदस्य, उनका कार्यकाल छह साल का होता है और इस छह साल के कार्यकाल में एक साथ सभी सदस्यों का चुनाव नहीं हो सकता है। हर दो साल पे आठ सदस्यों का चुनाव होना है और हर दो साल पे आठ सदस्यों की जो सदस्यता अवधि है वो खत्म होनी है। मतलब एक प्रक्रिया है कि आठ आठ सदस्य आते रहते हैं और आठ आठ सदस्य जो हैं वो सदन से सदस्यता उनकी जाती रहती है, मतलब उनका कार्यकाल खत्म होता रहता है। ऐसा नहीं है कि पहली बार इस तरह की याचिका दायर की गई है, इसके पहले भी एक याचिका दायर की गई थी। बीजेपी के ही एमएलसी हुआ करते थे वैद्यनाथ प्रसाद, एक उनकी तरफ से याचिका दायर की गई थी और साल 2009 में आ, कोर्ट ने भी कहा था कि लॉटरी सिस्टम के जरिए जो आ, आ, विधान परिषद के जो स्थानीय कोटे से आने वाले सदस्य हैं उनके कार्य अवधि को आ, चुना जाए, मतलब उनकी कार्यावधि डिसाइड की जाए। अब उसी को आधार बनाते हुए इस बार जिन्होंने जनहित याचिका दायर की है उन्होंने कहा है कि यह नियम संगत नहीं है कि आप एक साथ 24 सीटों पर चुनाव कराएं और सभी सीटें एक साथ खाली हो जाएं।
अब यह भी समझना जरूरी है कि ये स्थिति आई क्यों। दरअसल याचिकाकर्ता जो बात रख रहे हैं कोर्ट के सामने अपनी जनहित याचिका के जरिए, उसका मूल ये है कि बिहार में लंबे अरसे तक जब आरजेडी का शासनकाल था तो लंबे अरसे तक बिहार में पंचायती राज व्यवस्था के तहत जो चुनाव होते हैं त्रिस्तरीय, वो चुनाव हुए नहीं। अब जब पंचायत के चुनाव नहीं हुए तो जाहिर तौर पे जो स्थानीय कोटे से वोटर होते हैं वो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के जो सदस्य होते हैं वही होते हैं। तो वो वोटर तैयार हुए नहीं, तो स्थानीय निकाय कोटे से विधान परिषद की सीटों पे जो चुनाव है वो भी नहीं हुए। तो लंबे अरसे तक एक गैप रहा और उसके बाद जब चुनाव हुए तो सभी सीटें भर ली गई एक साथ। अब इसी को लेकर के बार बार विवाद जो है वो सामने आता है। एक बार वही विवाद फिर से सामने आया है। अब देखना है हाईकोर्ट इस पर सुनवाई करता है तो क्या कहता है। फिलहाल जो जनहित याचिका है वो तो दायर की जा चुकी है और साथ ही साथ इस याचिका के दायर होने के बाद जो स्थानीय निकाय कोटे से विधान परिषद के लिए अपनी उम्मीदवारी कर रहे हैं या जिनकी दावेदारी है, उनकी पेशानी पर भी बल पड़ गया। उनको ऐसा लगता है कि ऐसा ना हो कि इतनी तैयारी की और इतना सब कुछ उनका इंतजाम में खर्च हुआ और उसके बाद ये चुनाव लटक जाए या उस पर ग्रहण लग जाए। तो बड़ी दिलचस्प स्थिति हो गई है विधान परिषद चुनाव को लेकर के। अब हाईकोर्ट का आगे इस मामले पर क्या रुख रहता है, याचिका पर कब सुनवाई होती है, ये तमाम अपडेट भी आपको बताएंगे जब हमारे पास आएंगे। तो फिलहाल ये महत्वपूर्ण खबर थी विधान परिषद चुनाव से जुड़ी हुई, तो ये खबर आपको बता रहे थे। ऐसी ही खबरें आपके लिए हम लगातार फर्स्ट बिहार पर लाते रहते हैं। हमारे चैनल को आप लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा हमारी खबर आपको कैसी लगी। नमस्कार।